नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे चैनल पर स्वागत है। दोस्तों, आज बनाएंगे street style pav bhaji. पाव भाजी को आप इस तरीके से बनाएंगे ना एक बार तो सारे पुराने तरीकों को भूल जाएंगे। तो चलिए बिना तवा के बनाते हैं आज पाव भाजी। पाव भाजी बनाने के लिए सबसे पहले ले लेते हैं यहाँ कुछ सब्जियाँ। जैसे कि मैंने यहाँ पर लिया है दो आलू लिए हैं छीलकर, कच्चे ही हैं, उबाल कर नहीं ले रहे, बस कच्चे ही लेने हैं। एक से दो टमाटर ले लीजिए, थोड़े से हरे मटर ले लीजिए, एक गाजर ले ली है मैंने यहाँ पर। ये है चुकंदर, ये हम कलर के लिए डाल रहे हैं। दोस्तों इससे आपकी पाव भाजी का कलर बहुत ही प्यारा आएगा और क्योंकि जो चुकंदर होती है बीटरूट हमारी हेल्थ के लिए बहुत बढ़िया होती है, इम्यूनिटी बढ़ती है इससे, तो इसलिए हम बीटरूट ले रहे हैं। और थोड़ी सी मैंने यहाँ पर गोभी ले ली है। तो इस तरीके से हम यहाँ पर सब्जियाँ ले रहे हैं। अब क्या करेंगे दोस्तों, इन सब्जियों को आपने काटना है। सारी सब्जियों को आपने पहले धोकर अच्छे से साफ़ करके ही लेना है। यहाँ पर मैं आलू काट लेती हूँ। आलू काट लिए हैं और उसके बाद हम गाजर भी काट लेते हैं, टमाटर, तो सारी चीज़ें आप काट लीजिए। और अब लेंगे, गैस पर लेते हैं हम कुकर। कुकर में हम थोड़ा सा ऑयल डाल लेते हैं, लगभग दो चम्मच तो डाल लिया है। और इसमें डालेंगे दोस्तों जीरा एक चम्मच भरकर, बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है जीरे का। गरम तेल में आपने जीरा डालना है, ठंडे में नहीं डालना है। और अब डालेंगे इसमें आलू कटे हुए। आप एक आलू भी ले सकते हैं या दो आलू भी ले सकते हैं, आपके घर में जितना खर्चा आएगा सब्जी का उस हिसाब से आप ले लीजिए। तो इस तरीके से दोस्तों मैं आलू को रोस्ट कर रही हूँ। रोस्ट करके ही लेंगे क्योंकि रोस्ट की हुई सब्जी बहुत ही बढ़िया लगती है। सिम गैस पर आपने रोस्ट करना है दो से तीन मिनट। आलू थोड़े से रोस्ट हो चुके हैं, देखिए जैसे मैं दिखा रही हूँ। जैसे ही आलू थोड़े से रोस्ट हो जाए तो आपने इसमें डालना है एक चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और एक चम्मच इसमें डालेंगे हल्दी पाउडर। इस टाइम पे जो आप हल्दी और काश्मीरी लाल मिर्च डाल लेते हैं ना सब्जी में, क्या रंग आता है उसका, बहुत ही बढ़िया खिल के आती है सब्जी। तो ये रोस्ट हो चुका है, मसाला भुन चुका है अच्छे से। अब इसमें डालेंगे मटर और इसको मिक्स कर लेते हैं। यहाँ पर दोस्तों आप थोड़े कम मटर भी ले सकते हैं, बस जितने आपके घर में लगेगी सब्जी उस हिसाब से आप सब्जियाँ ले लीजिए। और मैंने यहाँ पर ले लिया है एक टमाटर, इस तरीके से काट कर टमाटर डाला है तो नमक भी साथ में ज़रूर डालेंगे। नमक आप अपने टेस्ट के अनुसार डाल लें, यानी कि जितना आप सब्जी में डालते हैं बस उस हिसाब से आपने नमक ले लेना है। अब डालेंगे इसमें कटी हुई गाजर और बीटरूट। ये सारी चीज़ें मैंने रफली काट ली थी पहले ही, तो इस तरीके से आपने डालनी है कुकर में। और ऊपर से डाल लेते हैं दो कलियां लहसुन की। लहसुन से बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है। और डालेंगे इसमें गोभी थोड़ी सी कटी हुई।
तो इस तरीके से आपने सब्जियां ले लेनी है। आपके पास बीन्स हो वो भी आप ले सकते हैं, या फिर मशरूम हो वो भी आप ले सकते हैं। जो भी सब्जी आपके पास अवेलेबल है वो ले लीजिए। बंद गोभी है वो भी आप ले सकते हैं। और इसको थोड़ा सा रोस्ट कर लेते हैं बस दो मिनट, और कुछ नहीं डालेंगे इसमें। थोड़ा सा हम पानी डाल लेते हैं। पानी इतना डालेंगे जितने में सब्जी अच्छे से डूब जाए। मैंने यहाँ एक से डेढ़ कप पानी लिया है। देखिए पानी में सब्जी सारी डूब गई है। बस इतना ही पानी लेंगे, ज़्यादा पानी आपने नहीं लेना है। और कुकर को कर देते हैं बंद। इसमें हम लगाएंगे दो से तीन विसल। दो से तीन विसल जब तक लगेगी इसमें, तब तक हम अगली तैयारी शुरू कर लेते हैं। यहाँ पर दोस्तों ये बनेगा बेस इन चीज़ों का। यहाँ मैंने लिया है एक नींबू लिया है, एक प्याज लिया है, टमाटर लिया है और शिमला मिर्च लिया है। इनको हम बारीक बारीक काट लेंगे। चाहे तो आप चॉप कर सकते हैं या फिर आप बारीक बारीक काट सकते हैं। प्याज काट लिया है, उसके बाद शिमला मिर्च भी काट लेंगे। बारीक बारीक आपने काटनी है, चाहे तो आप चॉप कर सकते हैं और टमाटर भी आपने काट लेना है। इन चीज़ों का दोस्तों बेस बनेगा बहुत ही बढ़िया। अब देखिए मैंने ये सारी चीज़ें काट ली हैं। अब चलते हैं अपने कुकर के पास। तीन विसिल लग चुकी थी, गैस मैंने बंद कर दी थी। देखिए सब्जी का कितना बढ़िया कलर आया है, ये देखिए बहुत ही बढ़िया टेस्टी। आपके पास बीट रूट नहीं है तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। अब दोस्तों आपने क्या करना है, इसको पाव भाजी बनाने के लिए इसको हम मैश करेंगे इस तरीके से। मैशर से आप इसको मैश कर लीजिए ताकि सारी सब्जियां मिक्स हो जाएं अच्छे से। पहले के ज़माने में क्या करते थे लोग, बची हुई सब्जियों को इस तरह से सुबह तड़का लगा लेते थे। तो उसी तरीके से दोस्तों आज हम पाव भाजी बनाएंगे। इस तरह से मैश कर लेनी है आपने सारी सब्जियां, चाहे तो आप दरदरी सी इसको मैश कर सकते हैं। तो ये मैश हो चुकी है, देखिए आप देख रहे हैं। बस इसी तरह हमने इसको करना था। दोस्तों अब लेते हैं कढ़ाई, गैस पर रख दें। कढ़ाई में दोस्तों आपने दो चम्मच ऑयल के लेने हैं, साथ ही हम लेंगे दो चम्मच बटर के। बटर आप नॉन साल्टेड ही लें। इसको थोड़ा सा पिघला लेते हैं, लेकिन गर्म होने से पहले ही इसमें डाल लेते हैं कटे हुए प्याज और शिमला मिर्च। दोनों को डाल दिया है, इनको मिक्स कर लें। अब दोस्तों इसमें जाएगा दो चम्मच के करीब pav bhaji masala. Pav bhaji masala डालकर आपने इसको थोड़ा सा पकाना है, यानी रोस्ट करना है आपने इसको। जैसे हम मसाला तैयार करते हैं सब्जी का, बस वैसे ही। अब आप कहेंगे कि मैंने तो ये ठंडे बटर में डाला है और इसका टेस्ट अच्छा नहीं आएगा, तो नहीं दोस्तों, इस तरह से अगर आप सब्जी बनाएंगे ना, बहुत ही बढ़िया टेस्ट देगी आपकी पाव भाजी। तो देखिए दोस्तों इस तरह से थोड़ी सी ये रोस्ट हो चुकी है। अब इसमें डाल लेते हैं एक चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर का, इसको मिक्स कर देते हैं। बहुत ही बढ़िया कलर आ चुका है काश्मीरी लाल मिर्च डालकर इसको मिक्स कर देते हैं अच्छे से।
देखिए प्याज और शिमला मिर्च इस तरह से थोड़ा सा भुन चुका है। बहुत ही बढ़िया टेस्टी बनेगी आपकी पाव भाजी। इस तरीके से एक बार बनाकर ज़रूर देखें, बच्चों को बहुत ही पसंद आने वाली है। अब इसमें डाल लेते हैं इसका टेस्ट बढ़ाने के लिए। ये है कसूरी मेथी। कसूरी मेथी को आप इस तरह से डाल लें, बस एक चम्मच बहुत है आपकी पाव भाजी बनने के लिए। बहुत ही बढ़िया टेस्टी है सब्जी। अब दोस्तों इसमें डालेंगे प्याज मेरा और शिमला मिर्च भुन चुके अच्छे से। इसमें डाल लेते हैं अब कटा हुआ टमाटर। चाहे तो आप बारीक बारीक काट लें या फिर चॉप करके इसको ले सकते हैं। इसको भी हम थोड़ा सा भून लेते हैं। देखिए टमाटर भून चुका है अच्छे से। इसमें डाल लेते हैं थोड़ा सा नमक। नमक आप देख कर डालें क्योंकि हमने जो हमने सब्जियाँ ली थी पहले उसमें भी हमने पहले नमक डाल रखा है, तो आप थोड़ा सा ही नमक यूज़ करें। अगर आपको कम लगे तो आप बाद में डाल लें चेक करके। तो इस तरीके से सब्जियों को रोस्ट करना है। बहुत ही बढ़िया तरीके से आपकी सब्जी बनने वाली है। इसको भी थोड़ा सा मैश कर देते हैं मैशर की सहायता से। तो मैश हो चुकी है, देखिए कितना सुंदर कलर आ रहा है, बहुत ही बढ़िया। अब दोस्तों क्योंकि मसाला मेरा पक चुका है अच्छे से, अब इसमें डाल लेते हैं अपनी मैश की हुई सब्जियाँ। तो ये डाल ली है और इसको थोड़ा सा पका लेते हैं। यहाँ पर दोस्तों आप मैश कर लीजिए सारी सब्जियाँ अच्छे से, दोबारा से मैश कर लीजिए। अगर आपको यहाँ पर अपनी सब्जी पाव भाजी थोड़ी सी टाइट लगे तो थोड़ा सा पानी आप डाल सकते हैं, अगर सही लगे तो रहने दें। इस पाव भाजी को हमने ना तो ज़्यादा पतला बनाना है और ना ही ज़्यादा टाइट बनाना है, थोड़ा सा पका लेते हैं। बस पाँच सात मिनट में आपकी सब्जी बनकर रेडी हो जाएगी। देखिए ये पकने लगी है। अब क्या करेंगे, थोड़ा सा और टेस्ट बढ़ाने के लिए इसमें डाल लेते हैं एक चम्मच कसूरी मेथी। कसूरी मेथी के साथ आप डाल लीजिए थोड़ा सा हरा धनिया। यहाँ पर आप हरी मिर्च भी यूज़ कर सकते हैं या फिर आप अगर लाल मिर्च डालना चाहते हैं वो भी आप डाल सकते हैं। बस और नहीं डालेंगे कुछ भी इसमें। तो इसको हम ढककर पका देते हैं थोड़ी देर के लिए। तीन से चार मिनट आपने इसको पकाना है ढककर सिम गैस करके। तो देखिए दोस्तों तीन से चार मिनट के बाद मैं आपको दिखा रही हूँ इसको ढक्कन खोल के। एक दो बार आप हिला सकते हैं इसको बीच में ढक्कन हटाकर। तो देखिए दोस्तों सब्जी रेडी है, बन चुकी है, सब्जी पक चुकी है। अगर आपने इसको थोड़ा सा और टाइट करना है तो थोड़ी देर के लिए और गैस चला कर रखें सिम गैस करके। अब इसमें डाल लेते हैं इसको थोड़ा सा चटपटा खट्टा बनाने के लिए इसमें डाल लेते हैं एक नींबू का रस। और अगर नहीं पकाना है, आपकी सब्जी पक चुकी है, तो इसमें दोस्तों गार्निशिंग के लिए हरा धनिया डाल लीजिए और थोड़ा सा मक्खन डाल लीजिए। बहुत ही बढ़िया टेस्टी सब्जी बनेगी आपकी। तो लीजिए दोस्तों सब्जी हमारी बनकर रेडी है। इसको आप एक बार चेक करके देख लीजिए, किसी चीज़ की कसर रह गई है नमक की, मिर्ची की, तो आप डाल सकते हैं।
अब आई पाव की बारी। पाव लिया है हमने। दोस्तों ये थोड़े से टाइट टाइट से होते हैं पाव, तो आपने इसको नरम बनाना है। नरम कैसे बनाना है, या तो ओवन में या माइक्रोवेव में आप इसको डालकर दो मिनट के लिए बस इसको थोड़ा सा गर्म कर लें, या फिर दोस्तों मैं आपको तरीका बताती हूँ जिससे आपको ओवन की ज़रूरत नहीं है, माइक्रोवेव की ज़रूरत नहीं है। आपने इसको बीच में से काटना है। कढ़ाई को आपने सिम गैस पर गर्म होने के लिए पहले ही रख देना है और इसको ऐसे रख देते हैं पाव को अपने, और ऊपर से ढक्कन लगाकर रख देते हैं ताकि ये थोड़ा सा गर्म हो जाए। बस दो मिनट में आपके पाव बिल्कुल नरम से हो जाएंगे, जैसे आपको मार्केट में मिलते हैं बस उसी तरीके से आपके पाव हो जाएंगे। तो लीजिए दोस्तों, पाव हमारे बिल्कुल नरम से हो चुके हैं। अब क्या करेंगे, लेते हैं एक तावा। तावे पर डालना है आपने थोड़ा सा बटर और डालेंगे इस पर pav bhaji masala. एक चम्मच इसमें काश्मीरी लाल मिर्च डाल लेते हैं और थोड़ा सा हरा धनिया डाल लेते हैं। इनको मिक्स कर दीजिए और ऊपर से थोड़ी सी डाल लें bhaji. तो इस तरीके से आपने इसको मिक्स करना है और ऊपर से लगा लेते हैं अपने पाव इस तरीके से, बीच में से काट कर इस तरह से कर लें ताकि सारी सब्जियां इस पर लग जाए, अच्छे से कोटिंग हो जाए इसकी। तो इस तरीके से दोस्तों आपने पाव को भी सेक लेना है। तो बहुत ही बढ़िया पाव बने हैं हमारे आज पाव भाजी। तो देखिए bhaji भी तैयार है, पाव भी तैयार है। अब इसको सर्व कर लेते हैं। एक प्लेट में डाल लीजिए और बच्चों को खिलाइए, बच्चे एकदम से चट कर जाएंगे इसको। तो दोस्तों कब बना रहे हैं आप पाव भाजी, हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताना। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ। तब तक धन्यवाद।